जिला अस्पताल में डॉक्टर वर कर्मचारियों की लापरवाही आए सामने उत्तर प्रदेश के जनपत बांदा के जिला अस्पताल के डॉक्टर और कर्मचारी की एक बड़ी लापरवाही सामने आए है जहां पर जिला अस्पताल के कर्मचारी ने एक महिला के सुई लगा रहे थे उसी दोरान अचानक महिला के सुई लगाने वाले उसी स्थान में सुई अंदर रह गई इसके बाद महिला दर्द से और ज्यादा कराहने लगी पर इजनों ने आनन फानन में महिला का एक स्रे कराय जिस पर महिला के शरीर के अंदर तूटी हुई सुई मिली है। जिला अस्पताल के उच्च दाक्टरों को दी डॉक्टर भी पूरे मामले में टालमटोल करते रहे। इसके बाद परिजनों ने महिला का एक्सरे कराया तो महिला की शरीर में काफी अंदर तक सुई घुसी हुई थी मामले का संग्यान लेते हुई जिला अस्पताल सेमिस ने महिला को आनन फानन में ओप्रेशन थीयेटर पहुचा कर और ओप्रेशन करके सुई को बाहर निकाला गया है। बांधा सिप्रभंजन कुमार गुपता की रिपोर्ट गविषान क्या देखिए एक यह उसको इंजेक्षन लगाया गया और जब सीरिंज लगाकर इसी क्की गई है तो जहां सीरिंज जो स्टील की होती है और जहां प्लास्टिक पयी इसका जॉइंट होता हप पे उस जॉइंट से खुल गया है संभवता एक मैनुफेक्ट्रिंग डिफेक्ट है ऐसा होता नहीं है कभी जो है मेरे जीयों ने पहली बारे पहला केस है देखने को मिला तो उसका हम लोग ने तुरंट संग्यान लिया उसका एक्सरे कराया गया और जो भी हो नेकिन होना तो नहीं चाहिए फिर भी उसको देखेंगे क्यों हुआ कि क्या लाम आपका रजनेश्तिवारी रजनेश्तिवारी यह कौन है यह हमारी बड़ी मम्मी है बड़ी मम्मी है जी अज़क्ति क्या हुआ है इनके सुबह पैट में दर्द हो गया था हम तरतरों कि लापरवाई है और किसके लापरवाई अब कि मलों कि इसने मालूं कि अप्री करो ऑट करेंगी अधिसरा करेंगी आदर दाले थे मारा दर्द वो जाए तो हम इसरी हमारा दूसरी जाकिने बालें हुम करवारा के रहने बाले हैं तो इसमें पूरी पूरी लापरवाई डाक्टर की जी